नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Vloger Sparsh rail news network में और मैं हूं आपके साथ Sparsh Sinha. और आज मेरी मौजूदगी है लखीमपुर रेलवे स्टेशन पर। आज के इस वीडियो में हम आपको अपडेट देते हैं लखीमपुर रेलवे स्टेशन से। आपको आगे बढ़ें वीडियो में, इसके पहले एक जानकारी दे दें कि लखीमपुर रेलवे स्टेशन को अमृत भारत योजना के अंतर्गत चयनित किया गया है और लखीमपुर रेलवे स्टेशन के कायाकल्प के लिए तकरीबन साढ़े आठ करोड़ रुपए सैंक्शन किए गए हैं। जी हाँ, ये बहुत बड़ा आयाम है और अब लखीमपुर रेलवे स्टेशन आने वाले हम एक तरह से कह दें साल, डेढ़ साल, दो साल में अमृत भारत योजना के अंतर्गत ऐसी उम्मीद की जा रही है कि लखीमपुर रेलवे स्टेशन एक नई तस्वीर को जन्म देता हुआ नजर आने वाला है। बहरहाल एक नई वर्क अपडेट जो है वो लखीमपुर रेलवे स्टेशन से बीते कई महीनों के इंतज़ार के बाद निकलकर सामने आ गई है, जो हम आपको आज की इस रिपोर्ट के दौरान दिखाने जा रहे हैं। सामने आप देख सकते हैं लखीमपुर रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर एक पर कोच इंडिकेटर लगाए जाने को लेकर ड्रिलिंग का जो काम है वो दोस्तों यहाँ पर शुरू कर दिया गया है। खबर पर विस्तार से बढ़ेंगे। जैसा कि आप सभी भली भांति परिचित हैं कि रोज़ाना शाम को आने वाली एक पचास दस जब मैलानी गोरखपुर एक्सप्रेस आई या सुबह गोरखपुर से मैलानी जाने वाली एक्सप्रेस आए, खास करके इस ट्रेन में लोगों को बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। कभी जनरल बोगी आगे रहती हैं तो कभी पीछे। हालांकि अब अनाउंसमेंट होने लगी है, मगर इसके बावजूद जो और कोचेज़ रहते हैं, स्लीपर कहाँ पे कौन सा लगा है, एसी कौन सा कहाँ पे लगा है, ये लोगों को नहीं पता चल पाता है। यात्री इसमें कहीं ना कहीं जूझते और परेशान होते हुए नज़र आते हैं। ऐसे में ये एक अच्छा अपडेट निकल कर आया है लखीमपुर रेलवे स्टेशन को लेकर, जहां अमृत भारत योजना के अंतर्गत लखीमपुर रेलवे स्टेशन पर भी कोच इंडिकेटर सिस्टम जो है वो अब लगा हुआ नज़र आएगा आपको। हालांकि अभी जो वर्क है बहुत शुरुआती स्टेज में, बहुत शुरुआती स्टेज में वर्क चल रहा है। प्लेटफॉर्म नंबर एक पर दोनों ही छोरों पर आप देखें यहाँ पर ड्रिलिंग का जो काम है वो किया जा रहा है। हालांकि बीते कुछ दिनों से यह काम शुरू कर दिया गया है, मगर चूंकि बारिश का मौसम है इसलिए काम की रफ्तार थोड़ी सी धीमी तेज़ धीमी तेज़ मध्यम रूप से आप एक तरह से कह सकते हैं नज़र आ रही है। और इस तरह से यहाँ पर अभी ड्रिलिंग की गई है, इसके अंदर पाइपलाइन डाली जाएगी, फिर वायर पड़ेगा और उसके बाद यहाँ एक पोल लगेगा। पोल के बाद में जैसा कि आप तमाम स्टेशनों पर देखते होंगे उदाहरण स्वरूप कि किस तरह से एक डिस्प्ले बोर्ड लगे रहते हैं जिस जिसमें कोच और ट्रेन नंबर दर्शाया जाता है। भविष्य में उम्मीद है पीलीभीत लिंक होने के बाद ट्रेनों की संख्या भी बढ़ जाएगी और कई एक्सप्रेस ट्रेनें इस रेल प्रखंड पर देखने को मिलेंगी। और जाहिर तौर पे अभी जो लोगों को ट्रेनों की समस्या है, अभी जो लोग दिल्ली नहीं पहुंच पाते लखीमपुर से, अभी जो लोग लखीमपुर से मुंबई जाना दूर समझते हैं, जाहिर तौर पे ट्रेनों की कमी होने से और जाहिर तौर पे ट्रेनें ना होने के कारण उम्मीद है आने वाले समय में जब पीलीभीत लिंक हो जाएगा ये समस्याएं भी कहीं ना कहीं घटती हुई नज़र आएंगी। बहरहाल अपडेट कोच इंडिकेटर को लेकर यही है कि अभी शुरुआती स्टेज में काम जो है वो लखीमपुर रेलवे स्टेशन पर शुरू कर दिया गया है और ऐसा बताया जा रहा है कि आने वाले डेढ़ से दो महीने में कोच इंडिकेटिंग का जो सिस्टम है वो कहीं ना कहीं लखीमपुर रेलवे स्टेशन पर एक नया रूप देता हुआ नज़र आएगा। और लखीमपुर रेलवे स्टेशन की जो तस्वीर है, खास करके प्लेटफॉर्म नंबर एक की, क्योंकि अभी जो काम है दोस्तों वो प्लेटफॉर्म नंबर एक पर शुरू किया गया है। हालांकि आने वाले समय में उम्मीद है कि प्लेटफॉर्म नंबर दो और तीन पर भी यह काम को किया जाना है, मगर वर्तमान समय में प्लेटफॉर्म नंबर एक पर शुरू किया गया है और ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि आने वाले डेढ़ से दो महीने बाद लखीमपुर के इस प्लेटफॉर्म की तस्वीर जो है वो कहीं ना कहीं बदलती हुई और कुछ अलग ही नज़र आने वाली है। आपको कैसी लगी ये अपडेट इस छोटी सी वीडियो में आप हमें ज़रूर से बताइए। अपना सपोर्ट बनाए रखिए, अपना ख्याल रखिए। अमृत भारत योजना पर हम विस्तार से बात करते रहेंगे आने वाली वीडियोज़ में। चूँकि मैलानी लखनऊ रेल प्रखंड के कई रेलवे स्टेशन को चयनित किया गया है, क्या कुछ खबर है, क्या कुछ अपडेट है, क्या कुछ होने वाला है हर स्टेशन पर, सब कुछ बात करेंगे। बहरहाल इस छोटी सी वीडियो में मैंने आपको दिखाया लखीमपुर रेलवे स्टेशन की तस्वीर। हमें comment में बताइए और वीडियो को लाइक करके शेयर करिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, भारतीय रेल से जुड़ी हर एक खबर सबसे पहले पाने के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत जल्द। अपना ख्याल रखें। नमस्कार।